आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं वेदांता स्टॉक के बारे में। इस समय देखेंगे तो इस स्टॉक का जो क्लोजिंग रहा था नियर अराउंड वन परसेंट की तेजी दिखी थी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, जबकि निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर निगेटिव क्लोजिंग देखने को मिला था। यहाँ देखेंगे इस स्टॉक में जो न्यूज़ ट्रेंड हो रहा है वो डिविडेंड को लेकर के हो रहा है। स्पेशल स्पेशल डिविडेंड कंपनी देने जा रही है, जिसके लिए अगर देखें बोर्ड मीटिंग ट्वेंटी टू नवंबर को होना है और एक्स डेट ट्वेंटी नाइन नवंबर है। और हमने देखा था ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ के आसपास के फंड हैं जो सरप्लस है, जिसको as a dividend company already देने की बात कही थी। और जो एक्सपेक्टेड नंबर थे थर्टी टू थर्टी फाइव रुपीज़ तक के शेयर पर शेयर डिविडेंड मिलने वाला है। तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको क्या लग रहा है, कितने रुपए पर शेयर डिविडेंड आपको मिलेंगे। यहाँ देखेंगे जैसा कि हमने कहा ट्वेंटी टू नवंबर को इसके बोर्ड मीटिंग है, ट्वेंटी नाइन नवंबर को इसका एक्स डेट है और इसी डेट को आपको डिविडेंड मिलना है। डिविडेंड का क्या अमाउंट होगा वो 22 नवंबर को कंफर्म होगा। यहाँ टेक्निकली स्टॉक पिछले वन मंथ और थ्री मंथ में आउट परफॉर्म किए, जबकि पिछले वन वीक में देखेंगे तो स्टॉक कंसोलिडेट फॉर्म में ट्रेड होते हुए दिखा है। यहाँ देखेंगे तो इस कंपनी को डिविडेंड का राजा भी कहा जा रहा है। Thirty one rupees, nineteen point five rupees, thirteen rupees, thirteen point five rupees और एटीन पॉइंट फाइव रुपीज़ डिविडेंड के लिए ये स्टॉक काफ़ी ट्रेंड में बना रहता है। इसके साथ ही टेक्निकली देखें ये कंसोलिडेशन जोन था, यहाँ ब्रेकडाउन 300 के नीचे, फिर स्टॉक ने 220 तक के लेवल्स टच किए, फिर यहाँ अपर ट्रेंड दिखा, फिर स्टॉक ने अगेन इसी प्राइस से 325 से ब्रेकडाउन, अगेन कंसोलिडेशन, ब्रेकआउट और अगेन कंसोलिडेशन। जब तक ये स्टॉक 296 300 के लेवल को रिस्पेक्ट कर रहा है, व्यू बुलिश है। यहाँ देखेंगे कंसोलिडेशन है तो स्मॉल क्वांटिटी ले सकते हैं 325 टू 330 और 325 30 के लेवल को रिस्पेक्ट करती है तो अगेन 400 प्लस तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं। चूंकि हमने देखा डिविडेंड के न्यूज के बाद हमेशा स्टॉक में एक स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड दिखा है, तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर भी इस स्टॉक में विद प्रॉपर एसएल ट्रेड कर सकते हैं।